बिहार में सराब पीना, बेचना और रखना पूर्णत प्रतिवन्धित है लिहाजा बिहार में अक्सर सराब की खेप और सराबी पकड़े जाते हैं पकड़ी गई इन सराबों को बिहार के सभी थाने समय समय पर उसका विनस्ठी करन करते हैं इसी कड़ी में कटिहार जिले के आमदाबाद थाने में अलग-अलग मामलों में जब सराब का थाना परिशन में विनस्ठी करन किया गया मदनिसेद अभियान के तहट कुल तीन अलग-अलग मामले में जब 28 लीटर देशी सराब और सवा 7 लीटर विदेशी सराब को सुमबार को आमदाबाद थाना परिशन में मेजिस्ट्रेट सीयो अनील कुमार संतोसी की देख रेक में थाना प्रभारी के मौजूदगी के साथ सभी सराब की बोतलों और सराब का विनस्ठी करन किया गया कुल 35 लीटर सराब का विनस्ठी करन सुमबार को आमदाबाद थाना परिशन में किया गया दो मामलों में 28 लीटर देशी सराब और एक अलग मामले में 7 7 लीटर भी सिसराब को सब 35 लिटर सराप का समहरता महोदय कादिश पर विनस्टी करन किया गया है। बहराल कटिहार का आमदबाद बंगाल और जहारखंड की सीमा से सटे होने की वजह से यहां अक्सर सराप पकड़ी जाती है। जिसे मजिस्टेट के सामने वह उनके देख रेख में पकड़ी गई सराप का विनस्टी करन किया जाता है। शशी कुमार न्यूज लाइफ आमदबाद